हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आज है एट्थ ऑफ मार्च और आज का जो भी इंपॉर्टेंट वो कैब है सारा का सारा the Hindu के ट्वेल्थ सेक्शन से कवर किया गया। हाँ, एक बात बता दूँ, ये मंडे टू सैटरडे है, एकदम आता है, कोई छुट्टी वगैरह कहीं कुछ नहीं है, ठीक है। रोज़ का आता है, सिर्फ संडे को छोड़ करके, है ना। तो चलिए सेशन का शुभारंभ करते हैं मोटिवेशनल कोट के साथ। जहाँ तक तुम देख सकते हो जाओ, जब आप पहुँचोगे तो आप आगे देख पाएंगे। सिंपल सा बात है, अगर हम एक जगह सोचेंगे घर बैठ करके ही कि हमको सब कुछ नहीं दिखाई दे रहा आगे तक का एकदम, तो हम कभी निकल ही नहीं सकते। इसलिए जितना जो है ना उसको उतना ही पे एकदम लेकर निकलिए, धक्का धक एकदम, कोई दिक्कत वाला बात नहीं। सबसे पहला जो वर्ड है ना वल्नरेबिलिटी, एक नाउन है जिसका मतलब होता है नाजुकपन। और मेरे कोमल कोमल हाथ एकदम, है ना, से मैं रोटी पकाती हूँ। वल्नरेबिलिटी दुर्बलता, एकदम कमज़ोर टाइप का होता है, ठीक है। इंटरेस्ट जो है ना एक वर्ब है जिसका मतलब होता है जो किसी को अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंप देते हैं ना अपना, ठीक है, उसी को कहा जाता है। जैसे बोलते हैं ना entrusted Meenu with the arrangement for the party के लिए ना मीनू को मतलब दायित्व जो है ना सारा सौंप दिया, ठीक है। लीन ऑन जो कि एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है to put pressure on someone in order to make them to do something, मतलब किसी चीज़ की आदमी के ऊपर नहीं इतना ज़्यादा प्रेशर देना किसी काम को करने के लिए ना, उसी को लीन ऑन कहा जाता है। शेड लाइट ऑन जो कि एक इडियम है जिसका मतलब होता है to help to explain the situation को ना, मतलब एक्सप्लेन करने के लिए मदद करना, हेल्प करना, बताना, समझाना। और इनफिडेलिटी एक नाउन है जिसका मतलब होता है विश्वासघात एकदम, ठीक है। खास करके the act of not being faithful in your to your wife और husband by having sexual relationship नहीं होता है, पति पत्नी के खास करके लेकर के हो जाता है। हस्बैंड सोचता है कि वाइफ का किसी के साथ है यौन संबंध और वाइफ सोचती है कि हस्बैंड का किसी के साथ, मतलब विश्वासघात एकदम, खास करके उसी के लिए ये यूज किया जाता है, ठीक है। इम्परेटिव जो एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है कि वेरी इंपॉर्टेंट या फिर अर्जेंट जो रहता है ना उसको कहा जाता है। जैसे बोलते हैं ना it is imperative that you see a doctor immediately, मतलब ये बहुत ज़रूरी है कि जल्दी तुम डॉक्टर से मिल लो, है ना। रेटिफाई एक वर्ब है जिसका मतलब होता है किसी समझौते के लिए औपचारिक संपुष्टि कर देना एकदम, खास करके ना ये मतदान या हस्ताक्षर द्वारा ऐसा किया जाता है। To make an agreement officially acceptable by voting for order signing करके नहीं कहा जाता, रेक्टिफाई करते जाते हैं। डॉग जी एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है जो गैर भरोसेमंद होता है ना, ठीक है, जहाँ पे रिस्क रहता है एकदम, जिसमें धोखा खाने का एकदम खतरा हो उसे कहा, कहा जाता है, ठीक है, खास करके। और नेक्स्ट जैसे रिलाई ऑन एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है निर्भर होना, टू डिपेंड ऑन समथिंग, किसी चीज़ के ऊपर भरोसे रहता है उसको कहा जाता है। और लिटरल एक नाउन है जिसका मतलब होता है the part of the country that is near the coast, मतलब जैसे यहाँ पे एक कंट्री है यहाँ पे समुद्र है तो ये वाला जो पार्ट रहता है उसे कहा जाता है। जब बोलते हैं the littoral state of Goa है ना, उसे कहा, कहा जाता है खास करके। डायस्पोरा एक नाउन है जिसका मतलब है जन विसर्जन जो होता है ना, खास करके the move of the movement of the people from Their own country, मतलब अपने देश से ना निकल जाना, एकदम पलायन कर जाना, है ना, उसी को कहा जाता है, ठीक है। हैसल एक नाउन है जिसका मतलब होता है जो परेशानी रहता है ना, a thing और situation that is annoying और because it is complete, खास कर ना जो जटिल रहता है ना उसको लेकर के ये यूज़ किया जाता है। जब बोलते हैं it is going to be hassle having to change trains with all this luggage, ठीक है। और ये थर्ड जो एक एडवर्ब है जिसका मतलब होता है अनटिल now, अभी तक जो रहता है उसके लिए यूज किया जाता है। प्रीडोमिनेंटली एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है मोस्टली, मेनली, जो ज़्यादातर अधिकांशतः वाला जो पार्ट रहता है उसको कहा जाता है। जैसे बोलते हैं ना the population of island is predominantly Spanish, मतलब आइलैंड का जो भी ज़्यादा पॉपुलेशन है अधिकांशतः जो है ना वो स्पेनिश है, ठीक है, जैसे यूज़ किया जाता है। इनबाउंड एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है travelling towards the arrival rather than leaving it, बोलते हैं ना मतलब आता या फिर कि आता हुआ या किसी स्थान पर पहुंचता हुआ, ना कि उस स्थान से, मतलब अंतर्गामी जो रहता है उसको कहा जाता है, खास करके ये इनबाउंड यूज होता है, ठीक है। ये रहा छोटा सा सेशन, कैसा लगा आप लोग कमेंट पे लिख के जरूर बताएं। जो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले and keep watching success success IQ. Bye bye, take care.